Hello my dear friend, Saurabh Tiwari this side. एक किसान होता है, उसका एक छोटा सा घर होता है, उसमें उसकी एक घड़ी जो होती है जो कि उसी घर में गुम गई होती है। यह किसान उस घड़ी को ढूंढता है, बहुत परेशान होता है, लेकिन वो घड़ी उसे नहीं मिलती है। उस घड़ी की महत्व बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि वो घड़ी इस किसान के भावनात्मक रूप से जुड़ी होती है, मतलब इस किसान से वो भावनात्मक रूप से वो घड़ी जुड़ी होती है। इसी वजह से वो किसान उस घड़ी को हर हाल में ढूंढना चाहता है और जब वह पूरी तरह से ढूंढता है, अपना पूरा एफर्ट लगा देता है अपने घर में उस घड़ी को ढूंढने के लिए, फिर भी घड़ी नहीं मिलती। इससे वह बाहर जाता है और देखता है कि वहां पे बहुत सारे बच्चे खेल रहे होते हैं। इसे लगता है कि चलो मैं अकेला ढूंढ रहा था, शायद मुझे ना मिले। इसी वजह से वह सभी बच्चों को बोलता है कि जो भी मेरी घड़ी ढूंढेगा उसे बहुत अच्छा इनाम मिलेगा। सब बच्चे खेल खेलते हुए डायरेक्ट उसके घर में चले जाते हैं और घड़ी को ढूंढने लगते हैं। फाइनली बहुत ज़्यादा ढूंढते हैं, सामान इधर उधर करने के बाद भी वो घड़ी किसी को नहीं मिलती और सभी बच्चे हार कर वहां से चले जाते हैं। यह किसान भी हार गया होता है, उसे लगता है कि नहीं, अब घड़ी मुझे नहीं मिलने वाली। यह परेशान हो जाता है, दुखी हो जाता है। तभी उस किसान के पास एक छोटा बच्चा आता है और उस किसान से कहता है कि क्या मुझे आप एक मौका और दे सकते हैं। यह किसान सोचता है कि चलो ठीक है, यह बच्चा ठीक लग रहा है, इसकी नीयत अच्छी है, इसको एक मौका और देते हैं कि यह ढूंढे जाके। और वह बच्चा जो है तो अंदर जाता है। कुछ समय बाद वो घर से बाहर निकल कर आता है। तो जब वह किसान के पास आता है तो किसान देखता है कि उस बच्चे के हाथ में घड़ी है। फाइनली वह बच्चा उस घड़ी को दे देता है। किसान पूछता है कि हमने ढूंढा, इतने सारे बच्चों ने ढूंढा, लेकिन सब हार गए, किसी ने नहीं ढूंढ पाया, तुमने यह कैसे किया, तुम कैसे जीत गए? तो यह छोटा बच्चा बताता है कि मैं बस घर में गया और घर के बीच में बैठ गया और शांति से बस मैं ध्यान लगा के यह सुनने लगा कि कोई आवाज़ आ रही है और फाइनली धीरे ही धीरे सही मुझे घड़ी की थोड़ी थोड़ी टिक टिक करने की आवाज़ आने लगी और जैसे ही जैसे मुझे वो आवाज़ सुनाई दे रही थी उसी हिसाब से उसी दिशा में मैं आगे बढ़ता गया और फाइनली मैं उसी घड़ी तक पहुंच गया और मैंने उसे खोज लिया। दोस्तों, ये छोटी सी कहानी आपको ये बताती है कि एक शांत मन एक चतुर मन से कहीं ज्यादा तेज सोच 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 सकता है। एक शांत मन एक चतुर मन से कहीं ज्यादा तेज सोच सकता है और ज्यादा तेजी से फैसले भी ले सकता है, किसी भी चीज को ज्यादा तेजी से अंडरस्टैंड भी कर सकता है। मतलब उसकी समझने की क्षमता बहुत तेज होती है। जो कि एक शांत मन होता है वह बहुत ही पावरफुल होता है एक चतुर मन के कंपेयर में। सो, आप कितने ही इंटेलिजेंट, कितने भी चतुर हैं, यह इतना मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है कि आप अपने माइंड को कितनी देर तक शांत रख सकते हैं, आप अपने थॉट्स को कितना कंट्रोल कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं यार कि मेडिटेशन करना, एक्सरसाइज करना, कुछ समय भगवान की प्रार्थना करना, या तो आप स्पिरिचुअलिटी कर सकते हैं, आप मेडिटेशन कर सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं। यह बेहद आवश्यक है अपने दिमाग को शांत रखने के लिए, क्योंकि आपका दिमाग जितना ही ज़्यादा शांत होता है यह उतनी ही ज़्यादा तेजी से सोच सकता है, उतने ही ज़्यादा तेजी से किसी चीज़ को रियलाइज कर सकता है, समझ सकता है और किसी भी काम को बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सही तरीके से कर सकता है और आपको वह सब अचीव करवा सकता है जो आप करना चाहते हैं। क्योंकि यह माइंड ही तो है जो आपको कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। तो जब ये मन शांत होता है तो यह ज़्यादा एफर्ट लगाता है और आपको केवल उन्हीं कामों में फोकस करवाने के लिए बाध्य कर देता है जो आपके लिए आवश्यक है।